सब्सक्राइब कीजिए Career Guruji चैनल को और उसके बाद इस घंटे के निशान को दबाना तो बिल्कुल ही मत भूलना हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है Career Guruji की नई वीडियो में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में एक नई वैकेंसी के बारे में बात करेंगे। तो इस वैकेंसी के बारे में सारी डिटेल्स हम आपको बताएंगे कि क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, कैसे कैसे आपको भरना है, कौन-कौन इसको अप्लाई कर सकता है, क्या-क्या डेट्स हैं, सारी बातें इस वीडियो में हम जानेंगे। दोस्तों, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद एक घंटी का निशान आएगा, उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आप हमारे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन को सबसे पहले देख सकें और हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सकें। क्योंकि मैं डेली दो वैकेंसी अपलोड करता हूं, इसलिए आप हमेशा वैकेंसी से अपडेट रहें, जिससे कोई भी भर्ती आपसे छूटे न। तो चलिए हम आपको कंप्यूटर स्क्रीन पर लेके चलते हैं और सारी चीज़ें वहां पे डिटेल्स में आपको समझा के बताते हैं।
तो दोस्तों, ये जो वैकेंसी जारी की गई है राजस्थान हाई कोर्ट की तरफ से जारी की गई है और यह ग्रुप डी का फॉर्म है। दोस्तों, इस वेबसाइट की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप यहाँ पे आइएगा, वैकेंसी के बारे में सब कुछ जान सकते हैं और फॉर्म को अप्लाई भी कर सकते हैं। नीचे सारी लिंक्स दी गई हैं। तो दोस्तों, ये जो फॉर्म है ये राजस्थान हाई कोर्ट का फॉर्म है और ये ग्रुप डी का फॉर्म है टीएसपी और नॉन टीएसपी एरिया के लिए। फॉर्म जो भरा जा रहा है 12 फरवरी से, लास्ट डेट की रखी गई है 31 मार्च, जो कि एक्सटेंडेड डेट है, और फी पेमेंट करने की लास्ट डेट भी 31 मार्च ही रखी गई है। एप्लीकेशन फी की बात करें तो जनरल ओबीसी के लिए सौ रुपये, एस सी एस टी फीमेल के लिए साठ रुपये फीस रखा गया है। आपको एग्जामिनेशन फी को debit card, credit card, net banking से पे करना है। टोटल दो हज़ार दो हज़ार तीन सौ नौ पोस्ट की वैकेंसी है, जिसमें क्लास फोर्थ टीएसपी एरिया के लिए एक सौ इकतीस और class fourth non TSP area के लिए दो हज़ार एक सौ अठहत्तर और इसमें दसवीं पास मांगा गया है। ये जिसमें अठारह से पैंतीस साल रखी गई है। तो दोस्तों, इसको फॉर्म को भरने के लिए डायरेक्टली आपको Apply ONLINE पे क्लिक करके फॉर्म को भर सकते हैं। नीचे और सारी लिंक्स दी गई हैं नोटिफिकेशन की, नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, ऑफिशियल वेबसाइट की नोट देख सकते हैं और ये सारी चीज़ें। ये देखिए, हमने ये फॉर्म आ गया, यहाँ पे अपना फॉर्म को भर सकते हैं। नए यूजर हैं तो नया नया यूज कर सकते हैं या तो आप लॉगिन कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है इस वैकेंसी के बारे में सब कुछ चीज़ें पता चली होंगी। यदि आपको फिर भी कोई सवाल है तो मुझे बताइए, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिएगा, चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, एक नई वैकेंसी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।